I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों आज का वीडियो उन विद्यार्थियों के लिए बहुत ही खास होने वाला है जो देश की सेवा करना चाहते हैं, किसी पुलिस फोर्स में जाकर या डिफेंस में जाकर आप सेना में भर्ती होना चाहते हैं और आपने मैट्रिक किया है, मैट्रिक से ही आप जाना चाहते हैं, तो ये वीडियो आपके लिए। दोस्तों अगर आप मैट्रिक से जाना चाहते हैं तो आपको एक एग्जाम क्वालिफाई करना पड़ेगा। उस एग्जाम का नाम है SSC GD। GD यानी जनरल ड्यूटी, एक सामान्य तरह का ड्यूटी, जैसे कांस्टेबल का ड्यूटी वैसा ही आपको वहाँ पर ड्यूटी मिलेगा, उसमें आप जा सकते हैं। दोस्तों SSC का मतलब स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, जो ये एग्जाम कंडक्ट करवाता है। दोस्तों अगर हम GD में पोस्ट की बात करेंगे तो बहुत सारे पोस्ट हैं, जैसे कि BSF है, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, CISF है, CRPF है, central reserve police force, NIA है, ITBP है, SSF है, SSB है, असम राइफल है और बहुत सारे कुछ कुछ पोस्ट हैं। दोस्तों अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें आपको 10th आपको मांगा गया है। अगर आप मैट्रिक किए हैं तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों इसमें एडमिशन का जो प्रोसेस है वो उसमें बता रहा हूँ अभी पे। पहला है CBT यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट। आपको कंप्यूटर में आपको सॉल्व करना है, जैसे कि CBT जो एग्जाम होता है जिसमें जो 4 ऑप्शन मिलेंगे आपको और क्वेश्चन मिलेगा, तो उसमें आप एग्जाम देना पड़ेगा। दूसरा है फिजिकल टेस्ट। अगर आपने एग्जाम क्वालिफाई किया, एग्जाम का क्वालिफिकेशन आता है कि कौन कौन बच्चे क्वालिफाई किए, उन लोगों का क्या होता है, फिजिकल टेस्ट होता है, मतलब शारीरिक जांच होता है कि आप कितना दौड़ सकते हैं। आपका यहाँ पे रनिंग होगा प्लस चेस्ट का आपका माप लिया जाएगा और हाइट का, ये फिजिकल टेस्ट में होता है। आप इसमें भी क्वालिफाई कर लिए तो फिर आपका मेडिकल टेस्ट होगा। मेडिकल टेस्ट में आपको पूरा शारीरिक जांच होगा, जैसे आँख का जांच होगा, आँख हुआ, कान हुआ, पैर हुआ, जितना भी आपका शारीरिक अंग है सबका जांच होगा कि आप पूरी तरह से स्वस्थ हैं कि नहीं, तभी आपको वहाँ पर सिलेक्शन होगा। इन तीनों प्रोसेस में आप गुजरने के बाद आपका लास्ट में मेरिट लिस्ट निकलेगा। मेरिट लिस्ट मतलब लास्ट में मान लिया कि 5000 सीट है और टोटल जो विद्यार्थी है वो लगभग 7000 ने क्वालिफाई कर लिया तीनों प्रोसेस में, तो 2000 का छांटना पड़ेगा ना। उसी समय ये लोग मेरिट लिस्ट से छांट देते हैं। मेरिट लिस्ट नंबर के हिसाब से आपका कितना मार्क्स आया है वो भी CBT exam में, मतलब ये एग्जाम में आपको कितना मार्क्स है उसके हिसाब से। इसलिए आप अच्छे से पढ़िए, अच्छे से तैयारी कीजिए, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे ऐसे आपके दोस्त या आपके जो सीनियर हैं उनका आप सुने होंगे कि सब प्रोसेस में पास करने के बाद भी उनका सिलेक्शन नहीं हुआ, सब में पास किया उन्होंने, मेडिकल में भी किया, फिजिकल में भी किया, कम पहला एग्जाम में भी क्वालिफाई किया, उसके बाद भी नहीं, क्योंकि उनका क्या होता, नंबर क्या था, कम हो गया।
इसलिए आप थोड़ा सा नंबर ज़्यादा लाइए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए ताकि आप सही तरीके से बाद में भी आपका सिलेक्शन हो जाए। क्योंकि ऐसा होता है कि इसमें मान लिया आपका 10,000 सीट है तो फॉर्म तो बहुत कोई अप्लाई कर लेते हैं, 10 लाख तक अप्लाई कर देते हैं, उनमें से कम से कम 10,000 में कम से कम 1 लाख लोगों को बुला लिया जाता है। 1 लाख लोगों का वहाँ पे फिजिकल टेस्ट के लिए बुलाया जाता है। फिजिकल टेस्ट उन लोगों का होता है, उनके कुछ आदमियों को छाड़ दिया जाता है, कुछ लड़कों को, उसके बाद लगभग किसका छाड़ दिया जाता है 50,000 के आसपास लोगों का फिर बुलाया जाता है किसके लिए, मेडिकल में। उसके बाद फिर जो छाड़ता है उसके बाद उन लोगों का मेरिट लिस्ट बनता है। इसलिए आपको अच्छा से नंबर लाना पड़ेगा, तभी आप अच्छे से कर सकते हैं, आप क्वालिफाई कर सकते हैं और आप अपना जो सपना है उसे आप पा सकते हैं। दोस्तों आप बात करते हैं एग्जाम के बारे में कि इसमें क्या क्या एग्जाम में क्या क्या प्रश्न पूछे जाते हैं और किस किस एरिया से पूछे जाते हैं। दोस्तों पहला है रीजनिंग। रीजनिंग से आपका 25 क्वेश्चन आने वाला है, जीके से 25 क्वेश्चन, जीके मतलब जनरल अवेयरनेस भी आएगा उसमें और करंट अफेयर्स भी, साथ ही मैथ से 25 क्वेश्चन और हिंदी या इंग्लिश आप जो भी पेपर सेलेक्ट करते हैं उसका 25 क्वेश्चन। टोटल हम लोग का कितना क्वेश्चन हो गया 100, और हम लोग का एक क्वेश्चन का 1 मार्क मिलेगा प्रत्येक क्वेश्चन में। तो हम लोग का टोटल मार्क्स भी हो गया हम लोग का 100, टोटल क्वेश्चन भी 100। दोस्तों यहाँ पे ध्यान देने के बाद कि यहाँ पे अभी नेगेटिव मार्किंग है। नेगेटिव मार्किंग मतलब कि आपका अगर आप क्वेश्चन गलत करते हैं तो आपका नंबर कटेगा। अगर आप 4 गलत करते हैं तो आपका 1 नंबर कट जाएगा, मतलब 0.25 यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग है। आपको हर क्वेश्चन में 1 नंबर मिलेगा, अगर आप गलत करते हैं तो आपका 0.25 नंबर कट जाएगा। इसलिए आपको एग्जाम सही से देना है। अगर आपको नहीं आता है तो छोड़ दीजिए, क्योंकि अगर आप गलत मारेंगे तो आपका नंबर फिर से घट जाएगा। दोस्तों अभी हम लोग बात करते हैं फिजिकल टेस्ट के बारे में कि कैसे कैसे फिजिकल टेस्ट होता है, उसमें क्या क्या होता है। दोस्तों फिजिकल टेस्ट में आपका हाइट मापा जाएगा, आपका चेस्ट मापा जाएगा और आपका रनिंग कितना आप दौड़ सकते हैं इसके हिसाब से वहाँ पर डिसीजन होता है। दोस्तों अगर हम हाइट की बात करें तो जनरल लड़कों के लिए 170 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए और एसटी लड़कों के लिए 162.5 सेंटीमीटर होना चाहिए। जनरल लड़कियों के लिए 157 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए और जनरल लड़कियों और एसटी लड़कियों के लिए 150 सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। दोस्तों अगर हम चेस्ट बात करें तो चेस्ट का तो जनरल लड़कों के लिए 80 सेंटीमीटर चेस्ट होना चाहिए और एसटी लड़कों के लिए 76 सेंटीमीटर। दोस्तों इसमें सबसे बड़ी बात है कि इसमें 5 सेंटीमीटर आपका एक्सपेंड होना चाहिए। ये आपका जो मेजरमेंट है वो आपका नॉर्मल वाला है। इसके बाद आपका छाती फुलाने के बाद आपको छाती फुलाना पड़ेगा, उसमें आपका कम से कम 5 सेंटीमीटर फूलना चाहिए, उससे अधिक उससे कम होगा तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा। इसलिए आप अच्छे से व्यायाम कीजिए, अच्छे से रनिंग कीजिए, अच्छे से तैयारी कीजिए, जिससे आपका कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों लड़कियों का चेस्ट नहीं मापा जाता है। दोस्तों अगर हम रनिंग की बात करें तो लड़कों के लिए 5 किलोमीटर 24 मिनट में आपको तय करना होगा। 24 मिनट में आपको 5 किलोमीटर दौड़ना होगा। लड़कियों को 1.6 किलोमीटर 8.5 मिनट में।
8.5 मिनट में उन लोग को 1.6 किलोमीटर दौड़ना पड़ेगा। इसलिए आप अच्छे से तैयारी कीजिए। रनिंग ज़्यादा हार्ड नहीं है, अगर आप नॉर्मली भी दौड़ते हैं तो आप थक जाइएगा, बस आपको प्रैक्टिस करते रहना है जिससे आप तुरंत थके ना और आप अच्छा से दौड़ सकें। दोस्तों ssc gd एक बहुत ही अच्छा मौका है उन लोगों के लिए जो आगे पुलिस के क्षेत्र में, देश की सेवा के क्षेत्र में आगे बढ़ना चाहते हैं, साथ ही साथ वे तुरंत जॉब करना चाहते हैं, क्योंकि यहाँ पर 10th के बाद ही आप अप्लाई कर सकते हैं। इसलिए बहुत ही अच्छा गोल्डन चांस रहता है और एग्जाम भी उतना हार्ड नहीं होता, आप आसानी से तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और दोस्तों मैं एसएससी का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप देख सकते हैं कि एसएससी के और कौन कौन से वैकेंसी आते रहते हैं। चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और हमारा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।